So hello guys, welcome back to the channel and I hope all of you guys are doing absolutely fine. So आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ top 10 government flying schools के बारे में। And I am making this video because आप लोगों ने बहुत सारे भर भर के Instagram पे एंड यूट्यूब पे फ्लाइंग ट्रेनिंग ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड बहुत सारे कमेंट्स आए हैं, तो मैं सोचा कि चलो इसके ऊपर एक वीडियो बना के आपको शेयर करता हूं। तो आज के इस वीडियो में top 10 flying Schools के बारे में चार पॉइंट पे डिस्कस करने वाला हूं। पहला पॉइंट, इसका नाम बताऊंगा कि इसका नाम क्या है। दूसरा, टाइप किस टाइप का है, गवर्नमेंट या क्या है वो, उसके बारे में डिस्कस करूंगा। नंबर थ्री, इसके पास कौन से जहाज़ हैं, मल्टी इंजन है, सिंगल इंजन है, क्या है। नंबर फोर, इसका एड्रेस के ऊपर डिस्कस करूंगा। वीडियो बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेटिव होने वाला है। सो अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जाकर सब्सक्राइब कर लीजिए, बगल में जो बेल आइकन है उसको प्रेस कर लीजिए ताकि जो भी मैं वीडियो बनाऊँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और अभी तक आपने मुझे Instagram पे फॉलो नहीं किया है तो यहाँ पे जाइए, आईडी यहाँ पे आ रहा होगा मेरा Instagram का, यहाँ से फॉलो कर लीजिए और लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ जाकर आप मुझे Instagram पे फॉलो कर सकते हो। एंड कोई भी क्वेश्चन हो एविएशन से रिलेटेड, एमी से रिलेटेड, पायलट से रिलेटेड, केबिन क्रू से रिलेटेड, तो आप मुझे पूछ सकते हो। सो या let's start the very important and exciting video. Video start करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि मैंने जो ये रेफरेंस लिया है top 10 flying schools, government flying schools in India के बारे में बताने के लिए, तो ये मैं W W W dot D G C A dot N I C dot G O V dot in website से लिया है, यानी कि D G C A website से लिया है। तो this is hundred percent genuine and authentic, आप इस पर ट्रस्ट कर सकते हो। So let's start with number one. Number one is Bihar Flying Institute. So the address of Bihar Flying Institute is Civil Aviation Department, Government of Bihar, Patna Airport, Patna eight zero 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 one four. यहाँ इसका मैं यहाँ पे एड्रेस भी आपको स्क्रीनशॉट दे दूंगा। सो टाइप स्टेट गवर्नमेंट। अब बात कर लेते हैं बिहार फ्लाइंग इंस्टीट्यूट के फ्लीट डिटेल के बारे में कि इसके पास कौन-कौन से जहाज़ हैं, सिंगल इंजन या मल्टी इंजन। तो मैं बता दूं कि इसके पास सिर्फ और सिर्फ सिंगल इंजन है, मल्टी इंजन जहाज़ इसके पास नहीं है। और सिंगल इंजन में सिर्फ और सिर्फ सेसना 172 जो कि इसके पास चार है, तो इसके पास मल्टी इंजन जहाज़ नहीं है। Now let's talk about number two flying institute in India. So number two पे है गवर्नमेंट एविएशन ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट। तो इसका एड्रेस है वो है Directorate of Aviation Orissa, Civil Aerodrome Bhubaneswar Orissa. Type क्या है, ये स्टेट गवर्नमेंट टाइप है। इसका फ्लीट डिटेल्स क्या है, फ्लीट डिटेल है इसके पास सिंगल इंजन जो जहाज़ है वो सेसना 1524 है इसके पास, और इसके पास मल्टी इंजन में है Piper Seneca P A three four, तो ये काफ़ी अच्छा है। So now let's talk about number three flying institute in India. So number three पे है गवर्नमेंट फ्लाइंग ट्रेनिंग स्कूल। तो इसका जो एड्रेस है वो है जाकुर, बेंगलोर, कर्नाटका।
किस टाइप का है? ये भी स्टेट गवर्नमेंट टाइप है। अब आता हूँ फ्लीट डिटेल्स पे। इसका फ्लीट डिटेल क्या है, इसके पास कौन-कौन से जहाज़ हैं? तो सिंगल इंजन और मल्टी इंजन की बात करूँ तो इसके पास मल्टी इंजन जहाज़ नहीं है, सिर्फ और सिर्फ सिंगल इंजन जहाज़ है, जिसमें कि सेसना 152 दो है और सेसना 172 भी दो है। तो आप यहाँ से भी ट्रेनिंग ले सकते हो। So now let's talk about number 4 flying training institute in India. So number 4 पे है Haryana institute of civil aviation. इसका जो एड्रेस है वो है civil aerodrome, Kunjpur road, Karnal 132001, इसका पिन कोड है हरियाणा। किस टाइप का है? This is also state government type. Now let's talk about fleet details of Haryana Institute of Civil Aviation. इसके पास कौन-कौन से जहाज़ हैं? तो इसके पास सेसना 152 3 है और सेसना 172 4 है और मल्टी इंजन जहाज इसके पास नहीं है। Now let's talk about number fifth flying training school in India. So, so number 5 पे है इंदिरा गांधी राष्ट्रीय उड़ान एकेडमी। सो इसका जो एड्रेस है वो है Fursatganj airfield, district Amethi, 229302 is the pin code, Uttar Pradesh. And बात करूँ टाइप का तो this is central government you know flying training school. अब बात कर लेता हूँ इसका फ्लीट डिटेल के बारे में कि इसके पास कौन-कौन से जहाज़ हैं, ठीक है। तो इसके पास टोटल जो एरोप्लेन्स हैं वो 17 जहाज़ है इसके पास। तो इसके पास एक T B dash two zero, एक जलीन two four two L dash three और thirteen diamond D A dash forty इसके पास जहाज़ है। सो ये काफ़ी अच्छा है। और अगर बात करूँ इसके पास मल्टी इंजन जहाज़ का, इसके पास दो मल्टी इंजन जहाज़ है जो कि दोनों ही diamond D A dash four two है। This is also very good for, uh, you know, pilot training. So now let's talk about number 6 flying training school in India. So number 6 पे है नागपुर फ्लाइंग क्लब। बात कर लेता हूँ इसका एड्रेस के ऊपर, तो एड्रेस जो इसका है वो है office of, uh, divisional commissioner, civil lines, Nagpur, Maharashtra. इसका टाइप का बात कर लेता हूँ तो this is also state government type. बात कर लेता हूँ इसका फ्लीट डिटेल्स के बारे में, तो फ्लीट डिटेल्स इसके पास टोटल 3 सेसना 152 हैं एंड एक सेसना 172 एंड, uh, इसके पास भी मल्टी इंजन जहाज़ नहीं है। सो, अब बात कर लेता हूँ number seventh flying school in India के बारे में। सो नंबर सेवेंथ पे है वो है पटियाला एविएशन क्लब। इसका जो एड्रेस है वो है civil aerodrome, Sangrur road, Patiala, Punjab, ये पंजाब में है। और अदर ऑपरेशन, uh, बेस इसका है वो है Shri Guru Ram Das ji international airport, Amritsar. अब बात कर लेता हूँ इसका टाइप का कि ये किस टाइप का है, ठीक है। तो ये भी स्टेट गवर्नमेंट है। अब बात कर लेता हूँ इसके पास किस किस टाइप के जहाज़ हैं, तो इसके पास 4 सेसना 172 एंड 2 सेसना 152 हैं। इसके पास 2 मल्टी इंजन जहाज़ भी है, तो मल्टी इंजन जहाज़ जो इसके पास है वो है Tecnam P two zero zero six T and दूसरा है Beech Baron G dash five eight. So number 8 पे है Rajiv Gandhi academy for aviation technology. इसका जो एड्रेस है वो है तिरुवनंतपुरम, केरला।
टाइप स्टेट गवर्नमेंट टाइप ये भी है। इसके पास कौन कौन से जहाज़ हैं, which type of aircraft it hold. इसके पास चार सेसना 172 है एंड मल्टी इंजन में है Piper Seneca P A three four. Now let's talk about number nine flying training institute in India. So number nine पे है तेलंगाना स्टेट एविएशन एकेडमी। इसका जो एड्रेस है वो है Andhra Pradesh, old airport, Hyderabad, pin code है five zero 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 one one, Telangana. Type state government type. इसके पास कौन कौन से जहाज़ हैं? सिंगल इंजन जहाज़ में इसके पास तीन सेसना 152 एंड तीन सेसना 172। मल्टी इंजन में डायमंड डी ए four two N G इसके पास है। Now let's talk about number ten flying institute in India. So number ten पे है द बॉम्बे फ्लाइंग क्लब। इसका जो एड्रेस है वो है Juhu airport, Santa Cruz west, Mumbai, Maharashtra. ये किस टाइप का है? So this is not a government type, this is society type of. इसके पास कौन कौन से जहाज़ हैं? सिंगल इंजन में है इसके पास फाइव सेसना 172 एंड एक सेसना 152 एंड एक Piper Seneca P A one eight. इसके पास कोई मल्टी इंजन जहाज़ नहीं है। सो, ये था हमारा top ten you know flying training institute in India का लिस्ट। आई होप आपको इससे थोड़ा बहुत you know इन्फॉर्मेशन मिला हो कि मैं किस स्कूल से जा सकता हूँ। आगे आने वाले वीडियो में इसी से रिलेटेड मैं नॉन गवर्नमेंट जो इंस्टीट्यूट हैं उनके टॉप टेन का लिस्ट लाऊंगा। सो आई होप आपको ये वीडियो में इन्फॉर्मेशन मिला हो। आई होप आप लोग जो पूछते रहते हो कि भाई बिहार फ्लाइंग इंस्टीट्यूट में मल्टी इंजन जहाज़ है या नहीं है, उस फ्लाइंग इंस्टीट्यूट में मल्टी इंजन जहाज़ है या नहीं है, कितने जहाज़ हैं, कौन कौन से government pilot training organisation India में है, तो आई होप आपको ये लिस्ट में आ, सारा कुछ समझ में आ गया होगा। सो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा हो तो please give a like to this video and अगर आप अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जाइए और सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इसी तरह कंटेंट आपको मैं देता रहूँ और आप देखते रहो। अगर बगल में जो बेल आइकन है उसको अभी तक प्रेस नहीं किया है तो प्लीज़ प्रेस कर लीजिए ताकि आपको वही नोटिफाई करता है कि भैया इसका वीडियो आ गया है, जाके देखिए। अगर आप मुझे Instagram पे फॉलो करना चाहते हो तो आईडी यहाँ पे आ रहा होगा, लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ जाकर आप मुझे Instagram पे फॉलो कर सकते हो। एंड कोई भी क्वेश्चन है, कोई भी क्वेरी हो तो आप मुझे पूछ सकते हो। सो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी नए और एक्साइटिंग वीडियो में। Till then do whatever you want to do, do double and please stay safe, stay healthy. Bye bye, take care and see you. जय हिंद।